वेल हेलो गईस अभी आप देखिए इमाजोन एप्लिकेशन को मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है सब्सक्त पहले अगर इमेल एडरेस को आप चेंज करना चाहूँ भी तो आपको एमाजोन एप्लिकेशन को ओपन करना होगा डाउनलोड नहीं कर रहा है तो लिंक वर्जन में डाउनलोड कर लेना है फिर आपको यहाँ पे एक उप्षेंज पर लेगा यू यानि कि अपने अकॉंट वाले उप्षेंज तो आपको सिंप्ली गईस यहीं पर जाना है यहाँ पर आप जाओगे ठोड़े टाइम आपको लोडिंग लेगा वेट करना है फिर यगें और यूर अकाउंट आपको यूर अकाउंट पर जाना है हम सिंप्ली यूर अकाउंट पर जाएंगे तो यहाँ पर अपने अकॉंट से रिलेटिड आपको काफी सारी डीटियल देखने को मिल जाएंगी जो अभी आप देखी ठोड़े टाइम वेटिंग होगा इसके सारे details आपको मिलेगी साथ में account settings related कुछ details जैसे की login and security, your addresses, आप address यहां से manage कर सकते हो, content library, आपकी Amazon family, devices, केतने devices में यह login ही, तो गईज यह कुछ details, simply आपको क्या करना है, यहाँ पर एक options आपको मिलता है, account settings के just नीचे login and security, simply इस options पर गईज आपको जाना है, यहाँ पर आ amazon.in करके show किया है, यहाँ पर आपको अपने number देखने को मिल जाएंगे, simply यहाँ पर continue कीजी, क्योंकि यहाँ पर गईज अपने account की security के लिए अपन से जोए गईज, OTP वगेरा पूचा जाता है, जो भी आपकी email है गईज, आप email से भी अगर login करोगे, email से भी हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर हमने, जो यह गई, mobile number के दुआ रहा किया है, तो password पूच रहा है, simply password एंटर करके, sign in value options पर क्लिक करेंगे, password एंटर कर दिये गईज, लेकिल के भी OTP पूचा है, तो OTP अपने ही security reason के लिए पूचा जाता है, जो यह गईज, कोई भी अपने account जोए access ना ल मिल जाएगी, साथ में अगर आप चैनल पर विजिट करोगे, तो आपको एक playlist मिल जाएगी गई, इस Amazon से related playlist वाले sections में, एक बर वहाँ पर जीए, तो आपको Amazon से related काफी सारी वीडियो जाखने को मिल जाएगी, वेल अभी हम यहाँ पर आ चुके हैं, login and security वाले options पर, यहाँ change करना चाहते हो, तो कर सकते हो, password बदलना चाहते हो, तो वो यहाँ से कर सकते हो, two step verification अगर on कर रखा होगा, तो manage options आएगा, on नहीं कर रखा होगा, तो फिर जो एगे on करने का options आएगा, तो वो आप कर लीजिए, बाकि email आपको change करनी है, तो जहाँ पे options मिलता है, edit, तो पे जाओगे, waiting होगा, कुछी time wait करना है, कि रेक new email आपको fill करने का options आजाएगा, जो क्या आप देख सेथो, कि आपकी old email, new email आपको fill करनी है, अभी new email फिल करोगे, तो email फिल करके continue कीजिए, तो आपकी email पे guys, एक OTP आएगा, वो process में आपको दिखा रहा हो, देखे मैं एक new email यहां से enter करूँगा, एक email मेंने guys enter की, और इन्होंने एक one time password भीज़ा है, अपनी email आइडी पर, तो वो email आइडी का जो password है, या OTP, वो हम यहां पे enter करेंगे, फिर continue करेंगे, तो फिर आगे की process में आपको दिखाता हूँ, देखे पासवर्ड या OTP हमारा आ चुका है, O OTP के द्वारा, पूरानी email पर कोई भी OTP नहीं जाएगा, तो कोई फिर करने की जरूरत नहीं है, यहां पर सरफ आपको Amazon account का password अभी enter करना है, पासवर्ड जैसे ही enter करोगे, email successfully change हो जाएगी, देखे गे, अगर password पता नहीं है आपको, तो सबसे पहले password forget कीजी, अभी password forget के से करना है, या change के से करना है, उस वीडियो की link आपको description में मिल जाएगी, जो आभी मैंने कुछ time पहले आपको बताया था guys, या आप चैनल पर भी visit कर सकते हो, simply मैं यहां से password enter करके, आपको email को change करके दिखाता हूँ, देखे, मैंने यहां पर password enter कर दिये है, और save changes में मैंने क्ल पता हूँ guys कि ये वीडियो आपको अच्छे लेगी होगी, क्योंकि पूरी process मैंने आपको step by step बताये, अगर आपको वैस समझ में नहीं आया है, या आप कुछ steps को गुल चुके हो, तूबारा से देखे वीडियो को, और फिर process कीजे, easily आपकी जो email address से वो change हो जाएगी, बि इडिट वले options पर जा सकते हो, बाकि Amazon में जो email address है, वो आपको इसी तरह से change कर सकते हो, बाकि कि इस आपको और ज्यादा कुछ problem देखने को नहीं मिलेगी, इस दिलिए हो जाता है, ज्यादा process आपको नहीं करनी होती है, फिर भी अगर कुछ problem होती है, तो आप यहाँ पर जो कि इस comment कर सकते हो,